आप सभी को पता ही होगा, पहले हम Janaadhar card में जितनी बार चाहें उतनी बार एडिटिंग कर सकते थे। उसके बाद एक बदलाव हुआ कि आप नाम, जन्मतिथि और जाति इसी के साथ जेंडर में सिर्फ एक बार सुधार कर सकते हो, उसके बाद आप सुधार नहीं कर पाएंगे। लेकिन लोगों को अब इसमें भी दिक्कतें आने लगी। एक बार सुधार करने के बाद अगर उन्हें फिर से सुधार करने की ज़रूरत पड़ती है तो वो सुधार नहीं हो रहा है। तो अब इसमें भी बदलाव किया गया है। तो अब वो क्या प्रोसेस है, चलिए उसके बारे में आज की वीडियो में बात करते हैं। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अपने Janaadhar card में अपना नाम, जाति और जन्म तिथि इसी के साथ जेंडर एक बार अपडेट कर लिया है तो साधारणतः आप उसे दोबारा से अपडेट नहीं कर पाएंगे। ये मैं आपको क्लियरली बता देना चाहता हूं। इसके लिए काफी लंबा प्रोसेस होगा और आप सभी को ये जानना बेहद जरूरी है कि इनमें से कोई भी डिटेल बाई चांस हमें अगर Janaadhar card में दोबारा से अपडेट करनी पड़े तो हम कैसे अपडेट कर सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो में इसका पूरा प्रोसेस बताता हूं। अगर आप एक ई मित्र धारक हो तो आज का प्रोसेस ध्यान से देख लीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में आपको इसकी जरूरत पड़ने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको Janaadhar card पोर्टल पे आ जाना है। यहाँ पर देखिए अप्लाई फॉर अपील का एक ऑप्शन दे दिया गया है, ये नया ऑप्शन जोड़ा गया है। आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है अगर आप नाम, जन्म तिथि या फिर जाति या फिर जेंडर दोबारा से अपडेट करना चाहते हैं। अब यहाँ पर Janaadhar card की रसीद संख्या दर्ज करेंगे। रसीद संख्या आप Janaadhar card का जो स्टेटस देखने का ऑप्शन है उस पर क्लिक करके Janaadhar रसीद संख्या पता कर सकते हैं। उसके बाद खोजे पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर केवाईसी के लिए ओके करेंगे। केवाईसी के लिए आपके पास दो ऑप्शन है। अगर आप Janaadhar केवाईसी करते हैं तो आप Janaadhar card में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस पर ओटीपी जाएगा, तो सदस्य को सिलेक्ट करेंगे, Janaadhar केवाईसी करेंगे। आप चाहें तो आधार केवाईसी भी कर सकते हैं, जिसमें आधार कार्ड में रजिस्टर मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाता है। ओटीपी देके वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। जैसे ही वेरीफाई होगा तो आपके सामने वो सभी सदस्य आ जाएंगे जिन सदस्यों ने पहले से नाम, जन्मतिथि या फिर जेंडर, जाति वगैरह में कुछ अपडेट करवाया है, तो वो ही वही सदस्य आएंगे, बाकी सदस्य आपके सामने नहीं आएंगे। अब यहाँ पर उस सदस्य का दोबारा से आप क्या अपडेट करना चाहते हैं वो सिलेक्ट करना होगा। इसके लिए आप पहले उस सदस्य को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद नाम अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे, जन्मतिथि अपडेट करना चाहते हैं तो यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे, बाकी जेंडर, जाति वगैरह इस सदस्य ने एक बार भी अपडेट नहीं किया है। अब यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद आप डायरेक्ट आगे नहीं बढ़ सकते। यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन अपलोड करनी होगी जिसमें आपको बताना होगा कि किस तरह से आपने पहले नाम या जन्मतिथि को अपडेट किया और किस तरह से वो गलत अपडेट हो गए हैं, उसके बारे में आपको बताना होगा। जिला कलेक्टर या फिर जिला Janaadhar अधिकारी को ये एप्लीकेशन लिखनी होगी और यहाँ पर वो पीडीएफ अपलोड करनी होगी। पीडीएफ सेलेक्ट करने के बाद अपील एप्लीकेशन अपलोड करें पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एप्लीकेशन सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आपको आगे बढ़ने के लिए खोजे का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर क्लिक करेंगे। अभी सदस्य का करंट में यानी कि अभी जो नाम या जन्मतिथि है वो यहाँ पर दिखाई देंगे और जो नया नाम या फिर जन्मतिथि आप अपडेट करना चाहते हैं वो यहाँ पर दर्ज करने होंगे। हम सिर्फ नाम अपडेट कर रहे हैं, अगर आप जन्मतिथि अपडेट कर रहे हो तो वो ऑप्शन भी आपको दिखाई देंगे। उसके बाद उससे संबंधित आप डॉक्यूमेंट क्या दे रहे हैं, आधार कार्ड, पासपोर्ट या फिर वोटर कार्ड, पैन कार्ड, कोई भी फोटो पहचान कार्ड और बैंक डायरी भी आप दे सकते हैं अगर आप नाम अपडेट कर रहे हैं। जन्मतिथि के लिए भी इसी तरह से आपको डॉक्यूमेंट दिखाई देंगे, तो आप इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करके जो भी आपके पास हो उसे पीडीएफ फॉर्मेट में आप अपलोड कर देंगे। उदाहरण के लिए मान लीजिए आप यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट करते हैं जो कि लगभग हर किसी के पास होता है, तो यहाँ पर आधार कार्ड सेलेक्ट करके उसे आप यहाँ पर अपलोड कर देंगे और फाइल अपलोड करने के बाद सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद आपकी एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी, लेकिन इतना करने से आपका नाम अपडेट नहीं होगा। आपको जिला कलेक्टर या फिर जिला Janaadhar अधिकारी के पास जाना होगा और वहां से उन्हें उनके पास पेश होना होगा जिसने अपना नाम या जन्मतिथि अपडेट करवाई है और वही पास करेंगे। आप ये दैनिक भास्कर की एक न्यूज़ देख सकते हैं जिसमें बताया गया है कि अगर आप नाम या फिर जन्मतिथि या फिर जेंडर या फिर जाति को दोबारा से अपडेट करवाना चाहते हैं एक बार अपडेट करवाने के बाद, तो आपको इस तरह से अप्लाई करना होगा। उसके बाद व्यक्तिगत रूप से उनके सामने पेश होना होगा और उन्हें बताना होगा कि किस तरह से हमसे नाम, जन्मतिथि, जाति या फिर जेंडर गलत अपडेट हो गया और आप वो सही करिए। तो वो आपकी रिक्वेस्ट सुनेंगे, उसके बाद अगर उन्हें सही लगता है तो वो आपकी एप्लीकेशन को अप्रूव कर देंगे, नहीं तो रिजेक्ट कर देंगे। इसी के साथ यहाँ पर डॉक्यूमेंट के बारे में भी बताया हुआ है कि नाम और जो जन्मतिथि है उसके लिए आप कौन-कौन से डॉक्यूमेंट दे सकते हैं। नॉर्मली अगर आधार कार्ड है तो वो सब में चल जाता है, बाकी यहाँ पर अलग-अलग डॉक्यूमेंट भी आप देख सकते हैं। तो अब आप सभी अच्छे से समझ गए होंगे कि Janaadhar card me Name, जन्मतिथि, जेंडर या फिर जाति अगर दोबारा से अपडेट करने की जरूरत पड़ती है तो हम कैसे अपडेट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको जानकारी समझ में आई होगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर जानकारी समझ में आई है तो please like करिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा share करिए ताकि उन्हें भी इस जानकारी के बारे में पता चल सके और वो भी ये ना सोचें कि वो सारा प्रोसेस खत्म हो गया, अब हम जितनी बार चाहें उतनी बार सुधार करवा सकते हैं, तो ऐसा नहीं है। तो आप सभी इस वीडियो को share करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए। वास्तविकता ये है जो मैंने आज के वीडियो में आपको बताई है। बाकी अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाले टाइम में हम जो भी वीडियो अपलोड करें वो सभी वीडियो आप सबसे पहले देख पाएं। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है, इस अपडेट से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन है, आप हमसे कुछ भी जानना चाहते हैं तो बेझिझक comment सेक्शन में बताइए, comment सेक्शन में हम उसके बारे में बात करेंगे और अगर कोई सीरियस टॉपिक हुआ तो आपसे कॉन्टैक्ट भी जरूर करेंगे और उस पर अलग से वीडियो भी जरूर बनाएंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।